तो आप जानी चुके होंगे जंता के मन का हाल कि आखिर यूपी की जंता को कैसा नेता चाहिए? मोदी जी जैसे तो अगर नेता मोदी जी जैसा हो तो आप चुनाओ कैसे जीतेंगे? जूट के बल पर तालिया इतने इमानदारी से राहूल जी ने जवाब दिया तो एक इमानदारी से और एक सवाल का जवाब दीजिए कि आप चुनाओ से क्या चाहते हैं? सरफ सरकार नहीं बनाना चाहते हैं अच्छा? तो क्यों आएं यहां पर? हम यहां उत्तर प्रदेश के युवाओं का टाइम जाया करने आए हैं जाया करने आए हैं अच्छा? तो मलब अब तक जितनी भी रहलियां आपने करी हैं उनमें उत्तर प्रदेश के युवाँ का टाइम जाया किया है जाया किया है मलब एख कितने युवाओं का बख जाया कराया होगा आप लोगों ना जाली में महाशिवरात्री गई है, भोले नाट डमरू कैसे बजाते हैं एक बार जब अब पतंग का मांजा कैसे लपेटते हैं एक बार जड़ा सवार ये सिर्फ मजाग के लिए था, आप वापस से लाइन पर आते हैं और आप से पूछना चाहूंगा, कि ये बताइए, अगर पॉलिटिक्स के दुगान बंध हो जाए आपकी, तो क्या कोई और आप्शन सोचा है आपने करियर के लिए, आइडिया आया है, क्या आइडिय अपने जेब में देखो, जेब, एक सेकंड़, ये मेरी जेब में आपने कब रखवाया, और आप इसमें लिखके ये कहते हो कि पिच्चर बनाएंगे, कैसे बॉलिवूड की पिक्चर बनती है न, अच्छा, मलब फिलम बनाएंगे, फिलम में क्या-क्या होता, पता है आप जूटें होती है तो सब 5-6 चीदे होती है, आपकी पिच्चर में डिरेक्टर, प्रोडूसर, कैमरामेन ये सब का काम रोल कौन करेंगा, मतलब, उसमें एक्टर भी मोधी, डिरेक्टर भी मोधी, प्रोडूसर भी मोधी, कैमरामेन भी मोधी, कैमरा भी मोधी, और एक्ट्र इसे एक बार बता दीजिए भुलनाटी डंबरू केसे विराथे